सोमवार को नाकपुर शहर में बेहदी दिल दहलाने वाली घटना सामने आई तैसल क्षेतर में गोराम मचाने वाली एक चौकानी वाली घटना सामने आई बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति द्वारा अपने ही परिवार की पास सदस्यों को कथी तौर पर हत्या करने और बाद में खुदी आत्म हत्या करने का मामला सामने आया है। बृतक आरोपी आलोग मातुर करने पहले अपनी पत्नी भाबी और उसके पती का गला घोट कर हत्या कर दी। बाद में अपने बेटी और बेटी का तक्या से गला घोटा और उसके बाद खुद ही फासी लगाने का मामला सामने आया है। मौके पर इस दोरान पुलिस आयकत अमितेश कुमार समेथ पूरे अधिकारी पहुचे साथ ही इस मामले की जांच अभी वीच जारी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार चिमाबाई पेट पाचपावली फाटक के पास बिसीकर की घर मी किराय से रहने वाले आलोग मातुकर पिछले साथ-ाथ माह से यापर रहता था। उसके परिवार में पत्नी विज्या, पुत्र साहिल, पुत्री परी थे। आलोग कप्रे सिनने का काम करता था और वह अपरादिक प्रवृतिका था। पिछले कुछ दिनों से परिवार में किसी बात को लेकर विवाद चल रहा था। साली अमिशा के साथ में भी कुछ प्रेम प्रकरन होने की चांदकारी मिली है। इसी बात को लेकर घर में बार-बार विवाद होता था। बिती रात को भी सास के साथ में आलो का विवात हुआ और उसने गुस्से में आकर पहले सास लक्षमाई बोब्रे की धारदार हत्यार से हत्या कर दी उसके बाद साली अमिशा बोब्रे की भी निर्मंता से हत्या कर दी उसके बाद 200 मीटर की दूरी पर अपने घर वापस आया और घर में बच्चों की खाने में जहर मिला कर उन्हें खिला दिया राट में सब खाना खाकर सो गया लेकिन वे सुबह तक उठेंगे आसपास के लोगों ने देखा तो कोई बाहन नसर नहीं है तो किसी ने घर में जहा कर देखा तो सब की शव पड़े हुए दिखाई दी और आलोग भी फासी पर लटका मिला एक व्यक्ती ने बाच लोगों का मडर किया है जो उसकी फाई पच्चे मडर इन लॉग का मडर किया और खुद सूसाइट किया है अबी कुछ पता नहीं चला है अभी वो तिखली करना उप्यूप नहीं रहेगा अभी जस्ट फर्स्ट आवर है इंवेस्टिगेशन के हमारे इज़ेशन प्राइमा फेसी एका वेख्तिन त्यांचे पपनी त्यांचे मुला मुलीनला आनि इखे त्यांचे सास आई त्यांचे साली त्यांचे मडर करूप इस वता आत्मी चाहिए पहुच्चे प्रश्टिगेशन पडोसियों ने पुलिस को सूचना दी उसके बाद परीसर में संसनी फैल गए खटना सल पर परिस आयकर अमितेश कमार सहित कई बड़े अधिकाली पहुच चुके थे क्यामरा पोसन माइकल के साथ अभिशेक पान से बीसेन न्यूस नाकपूर